कि नर्मदे हर आज 20 नवंबर रवी बार रात्री को हम खड़क दान में सरी कंचन भाई जी के अंसे तरह पर रूखे थे अब यहां से आगे बढ़ रहे हैं कि नर्मदे हर कंचल भाई रास्ता पूशे कई बज़े जवान हो यह सीधू कि एक खड़क दा गाम है यहां पर दो रास्ते आते एक लेफ्ट वाला एक राइट वाला हमें राइट वाले रास्ते से आगे जाना है खड़क दा गाम को पार कर एक नदी महिया आती है जिसके वेग की दवनी हम सुए थे वहां तक आ रही थी रात्ते को तो अब अब नदी महिया का नाम किया वह तो पता नहीं अब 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 हरक दा में भी बहुत ही सुंदर हो मिष्टे बना हो गए वंदा वंगेट नंबर दो हो मिष्टे परवेश हम वह सामने से आए जा पर वह बांद खड़िये वहां से वह सड़क इस में सड़क को मिल जाती है यहां से जरिया जाते और पीसे वाला सीधा यह रस्ता राजपिबला गुरूडेशोर और टैस्योप इंडिटी को जाता है यहां से आगे नानी अमबाजी बोलते हैं जो कि लगबग यहां से 5-6 किलोम्टर दूर है यहां से आगे तनकला गाम 8 किलोम्टर आता है तनकला में चन नानी अमबाजी अब भी हम जरिया गाम में आए और जरिया गाम में पंच समुकी हनुमान जी का मंदीर है है किधर से लेखते है गाम में बदाई तो कि आगे बदाई तो गाम तो अंदर है बॉर्ड भी नहीं है यह जरिया गाम है और हनुमान जी का मंदीर आगे शड़क पर ही बता रहे है इस पूरे मार्ग में इन बांबू के पेड़ बहुत चाहरे है इस तरफ और इस तरफ जो कि मार्ग की सुंदरता में अत्य दिक बूर्दी करते है नमो अधित्याया सूरीदेव भी निकल सुके साथ ही यह जो कुटिया बनी हुई है ऐसी कुटिया भी बंबू की लकडियों से बन जाती है जरिया गाम से लगपक आजा किलोमेटर आने पर यह पंच होगी हनुमान जी का मंदी रहता है कि यहां पर दर्शन कर थोड़ी देर विश्राम कर हम आगे बढ़ेंगे अधि कि अचय बश्रंग वाली कि नर्मदेर नर्मदेर अगए अगा कि अगा कि शुबह के आठ बजे और अभी हम जरिया गाउं के अनुमान जी मंदीर से रवाना हो रहे हैं जरिया की दूरी पांस किलो मेटर और यहां पर भी हनुमान जी मंदीर में परिख्पा वाशे के रुखने की व्यावस्ता है कि अब हम यह से आगे नानी इंबाजी जा रहे हैं जरिया गाम से लगबग एक से ड्याज किलो मेटर आने पर उडवागावा आता है उडवा गाम पर ये कैनाल बनी हुई है सर्दार सरोवर की सामने जो दिखाई दे रहा है ये उडवा गाम है नर्मदेहर नानी अमबाजी यहां से पी अभी पांच से सांथ किलोमेटर लोग बदा रहे हैं अभी इस नहर को पार कर थोड़ी देर के लिए या विस्तरांति के लिए बैटे हम बहुत से लोगों की यह माननेता होती है कि वहाँ से महिया का पानी आता है उसे पार करने से परिक्रमा खंडीत हो जाती है उदर से आता है तो ऐसी कोई बात नहीं अगर ऐसी है तो यह जो नहर आ महिया का पानी है यह मानर्वदा ही एक परकार से इसको भी पार करने से परिक्रमा खंडीती हो जाती है और इसको पार किये बगेर परिक्रमा करना संबह भी नहीं है कि अगरे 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 अभी भी अमबा जी यहां से साथ किलो मटेरी बता रहें जूप भी निगल चुकी है तो स्वेटर और टोपी भी बैग में रख दी है कि महराश्टर से नामदेव महराज के साथ जो संग निकला है उनकी यह गाड़ी यहां पर पड़ी है कि नर्मजे और कहां तक गया आपका संग हमबाजी रूगा है ठीक है ठीक है कि इसे नहर से हम लगबग 2 km शलका राते तीन रास्टे बढ़ते हैं यह सीधा रास्ता तनकला जाता है और इस बीच वाला रास्ता है इस अमबाजी अश्कार के लिए इसे जाते हैं तो तो थोड़ा लंबा बढ़ता ह। विसे लगवाग चार किलो मेंटर बता रहें यह कड़ोद गाम की तीन रश्ते पढ़ते हैं अब हम जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे सुलबानी सेत्र की तरफ बढ़ेंगे विढ़ेंगे क्तर यह साय सारा सित्र है यह आदी यजी बस ही ही है और आगे से एक दो दिन में हम सुल पानी जाड़ी में प्रविश्च करेंगे उत्तर टटकी लगबग हम जा सडक से मोड़े थे वहां से एक किलोमेटर अंदर आए और यहां पर यह बस इस्टन जैसे बना हुगा है इसके ठीक सामने एक जो यह रास्ता जाता है यह अंबाजी को जाता है पर यह वाला रास्ता साइद किसी गाउं की और जाता होगा इस विस्तार में आपको हर जग सारो तरफ सागवान की पेड़ दिखाई देंगे जहां देखो वाँ सागवान नहीं सागवान है अब दीरे दीरे हम जंगल की और ही बढ़ रहे हैं यह सारा सेत्र जंगल विस्ता लिए वैसे तुमा नर्मदा यहां से लगबख सेंसाथ किलोमेटर दूर बैती है फिर भी सेत्रे से गुजरते हुए एक अलगी परकार की सांती का अनुबाव होता है सारो तरफ सांती निरव सांती यहां पर एक नाला आता है वीश में और इस गाउं का नाम है वालपोर कुछ से गरो की बस्तिया है जिसे हम गाउं कह सकते हैं यह कडियापूर गाह यहां पर पीसे एक चंजने में चाई पर मंतरित किया थां चाई भीDas रवाना वोरहें कडियापूर नसषवाडी तैस्यद फ्रह जिल्ला औरधेपूर میں आता एंबबबभा प्रणी निर्वदा पूरा और कालियापूरा से हम अभी लगबग एकाथ किलोमेटर आ गया है और यहां पर यह तीन रस्ते पड़ते हैं जहां पर थोड़ी दिर विश्तरान्ती के लिए बैटे हैं अभी भी अमबा जी यहां से डैट से दो किलोमेटर दूर है कालियापूरा से हमें अभी थोड़ा आगे आए चाहां तीन रस्ते पर रुके थे वहां से आधा किलोमेटर आए और यह सामने गयाट दीखता है वह अमबा जी माता को जाता है यहां से एक अध किलोमेटर बता रहे गयाट से अंदर दर्वाजे पर ही मां अमबा को जूले पर बिठाया स्वागत के लिए सारों तरफ आप कैसकते आप जंगल ही जंगल है दूर उंचे उंचे पहाड दिखाई दे रहे यह वाला रास्ता तनकला को जाता है यहां से भी कुछ लोग आते इस तरफ से भी दोनों रास्ते यहीं आके मिलते हैं है मां में उंचे उंचे पहाड अब शुरू होने वाले पहाड बता रहे हैं कि अब हम जाड़ी में कुछी समय में प्रवेश करने वाले पहाड और यह सारों तरफ सागवान के पेड़ कि अब है कि अब है कि अब है कि किस परकार के यहां पर गर हुगा करते अब कि शोटा उद्यपूर के नसवाड़ी तैसिल में गावां आते हैं अब हमने इस प्यारे से गाम को पार किया है इसका दाम है वाकी खाका और यहां से भी अमबाजी अध्य किलोमेटर दूर है सडक के किनारे बहुती सुंदर बांबू के पेट लगे हुए और यहां पर यह किसी ने तुम भी आ फ्याकी हुई है सुबह के ग्यारा बजे और अभी हम लगबख नानी इंबाजी माता जी से बोलते वहां पहुँच गे सामने ही थोड़ा आगे मंदीर है इस तरफ ताड के वर्क्स बहुती सुंदर दिखाए दे रहे हैं यहां की सुंदरता में बड़ोतरी कर रहे हैं क्योंकि सारा सेत्र सुंदर तो है है कि मंदीर के ठीक नीचे या पीछे के इच्चे में इस श्रम्भू परती माज़ता भी थे मंदीर परिशर और भवन बहुत ही सुंदर है मगर यहां पर आप देख सकते यह जब महिया की घर में लोग इस्तापना करते और बाद में विशेजन करते तो यहां पर दुनिया भर की महिया की परती माई पड़ी हुई है पर रह जब बहुत लिए आप टुनिया रएफ पर दो भी कि घर बहुत सही है मुई है बहुत सेथिज तो जब के बहुत है झाल बहुत है दुई है झाल झाल